जय जगन्नाथ। हेलो दोस्त, मैं दीप्ति रंजन राणा आपको RANA DESI VLOG चैनल में बहुत सारा स्वागत है। जिससे आपको पता है मैं kubota का बारे में थोड़ा बहुत जानकारी देता हूँ, जो आपको कुछ kubota का मेंटेनेंस का बारे में और ऑपरेटिंग का बारे में और kubota का स्किल कैसे आपका बढ़ेगा और आप कैसे बिना प्रॉब्लम में फेस करते हुए आप अच्छा सा ऑपरेटिंग कर पाएंगे। और सीजन में जो आता है हमारा एक महीना दो महीना जो सीजन आता है हमारा, वो सीजन में आप बिना कुछ प्रॉब्लम में कैसे काम करेंगे, आ, इसीलिए मैं आपको थोड़ा सा सुझाव देता हूँ। जैसे देखते हैं अब हमारा सीजन आने वाला है और एक दो महीना के बाद, एक महीना के बाद आने वाला है, किसी किसी जगह पर आ भी गया है। उस सीजन में गाड़ी कैसे तैयार करें, पहले से गाड़ी तो अभी बहुत दिन से गाड़ी पड़ा हुआ है, इसीलिए कैसे उसको हम अच्छे से रेडी करके रखें, रिपेयर करके रखें, जैसे हमको सीजन चलने का वक्त में कुछ प्रॉब्लम ना आए। प्रॉब्लम तो आएगा लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा मेंटेनेंस ना आए, उसको देखने के लिए पहले हम लोग गाड़ी को मेंटेनेंस करते हैं, रिपेयरिंग करते हैं। जो मेंटेनेंस मैं आपको सिखाने वाला हूँ, क्या क्या ज़रूरत है, क्या क्या आपको उसमें चेंज करना पड़ेगा, क्या क्या किसको ध्यान देना पड़ेगा, कौन सा कौन सा पार्ट्स ज़्यादा आपका लगता है चेंज करने के लिए, कौन सा पार्ट्स आपको ला के आपको अपना पास रखना है, उसको हम आपको बताएंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, RANA DESI VLOG, इसको सब्सक्राइब करिए और, और लाइक करिए, शेयर करिए। ये करने से मेरे को मोटिवेट होता है, मैं और दूसरा दूसरा वीडियो आपके पास आपके लिए बना सकूं, इजी मेथड में आपको बना के भेज सकूं और आपका काम अच्छा हो। इसीलिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब इसीलिए करने के लिए बोलते हैं जिससे हम लोग को मोटिवेट हो जाए, हम लोग को इच्छा प्रकाश हुए और आना चाहिए। हाँ, कोई हमारा वीडियो सुन रहा है, कोई देख रहा है हमारा वीडियो, जो दूसरा वीडियो बनाने के लिए हमको और जोश आता है बनाने के लिए, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करो। हेलो दोस्त, आज मैं जो टॉपिक का बारे में बताना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ वो टॉपिक है कैसे आप सीजन से पहले अपना गाड़ी को प्रिपेयर करें, क्या-क्या उसको देखना पड़ेगा, क्या-क्या चीज़ उसमें चेंज करना पड़ेगा, क्या-क्या चीज़ चेक करना पड़ेगा, उसको आप इजी से आपका ध्यान में रखो। जो गाड़ी पहले निकलने से पहले जो हम लोग को दस दिन का पहले हमको क्या करना चाहिए, गाड़ी को पूरी तरह चेक करना पड़ेगा। मतलब पहला है उसका रबर ट्रक। रबर ट्रक कहीं पे कटा हुआ है क्या नहीं, ये कितना दिन चलेगा और उसको ध्यान देना है। अगर ज़्यादा दिन नहीं चलेगा तो दूसरा ट्रक मंगा के अपना पास रखना है, जो आपको सीजन में चलने का वक्त में अगर कट जाएगा, कुछ प्रॉब्लम होगा तो दूसरा टायर आपको लगाना पड़ेगा। नहीं तो फिर कटने का बाद अगर जाके लाएंगे तो आपको एक दिन समय चला जाएगा, आपका एक दिन नुकसान हो जाएगा। रबर ट्रक पहले चेक करना पड़ेगा। उसका बाद उसका रोलर, जो रोलर है, आ, जो छः रोलर है, छः ऊपर एक साथ रोलर है, उसको आप सही से घूम रहा है कि नहीं उसको ग्रीस लगा के देखो, हर निपल सही है कि नहीं, वो निपल को चेक करके देखो। वो निपल में आपको आ, कहीं अगर प्रॉब्लम देखते हैं तो उसको निपल को चेंज करो। और उसका बेरिंग भी देखो, जो बेरिंग आपका सही से घूमता है कि नहीं उसको परफॉर्मेंस देखो, दोनों तरफ का देख के उसको अगर प्रॉब्लम है तो उसको बेरिंग को चेंज करो। बेरिंग शाफ्ट वगैरह जो कुछ भी है उसको चेंज करो। उसका बाद देखो आपका जो कटर बार है, सभी कटर ठीक है कि नहीं, कौन सा कटर कम उसका तिखा है वो कटर को चेंज करो। कोई टूटा होगा, कोई धार कम रहेगा, उसको एक बार देखो, चेंज करो। और उसको सही से उसका आवाज़, जैसे हम लोग ब्लेड सेटिंग करते हैं, जो उसका सेटिंग से ब्लेड सेट करने का वो एक अलग सा मेथड है, कैसे ब्लेड सेटिंग करेंगे उसका बारे में मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, कैसे आप ब्लेड सेटिंग करना पड़ेगा, कैसे आवाज़ नहीं आएगा, ब्लेड जल्दी नहीं टूटेगा। लेकिन आप देखते हैं किसी किसी वजह से आदमी लोग ऐसा वैसा उसको लगा देते हैं, उसका बाद उसका आवाज़ आता है, आवाज़ आके कहीं पे ब्लेड टूटता है। ज़्यादा से ज़्यादा जो स्टार्टिंग पॉइंट में जो है, जहाँ पे डबल डबल बड़ा रिपीट लगता है, जो उसी जगह से कटिंग कट हो जाता है, क्योंकि उस जगह पे जो रिपीट है वो थोड़ा सा आपको उसका एडजस्टिंग भूल होने से ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते होते वो रिपीट ढीला होके वहीं से टूटता है पहले। तो जो आपका आर्म है, आर्म को सही से उसको फिटिंग करना पड़ेगा। और उसका जो डबल बेरिंग है, उधर डबल बेरिंग से ठीक से डबल बेरिंग का जो पास जो एक रिवर्स थ्रेड वाला जो एक पार्ट्स है, उस वो चाल है कि नहीं उसको देखना है। वो अगर चाल रहेगा ना, आपका ब्लेड इधर टूटेगा ही टूटेगा। वो जो डबल बेरिंग का पास जो जिसमें लगता है, जो शब्द में जो बोल्ट में लगता है, एक बैंड जैसा एक बोल्ट है, वो बोल्ट को आपको सही से वो ठीक है कि नहीं, उसका थ्रेड ठीक है कि नहीं आपको देखना पड़ेगा।
बाकी आप उसका जो फिंगर है जो प्रोटेक्ट करते हैं, जो आपका ब्लेड गार्ड, उसको उसका गैप सही देखना है, उसका गैप कितना है क्या नहीं है उसको देखना है, कितना कैसा गैप है। अगर गैप ठीक से है तो ठीक है, नहीं तो उसको वो गार्ड को चेंज करो, नहीं तो उसका सिम आता है, एक छोटा छोटा सिम आता है ऊपर नीचे करने के लिए ब्लेड को, उसको लगा के उसको सही से रखो। उसका बाद तीसरी बात है आपका फिंगर सही से चल रहा है कि नहीं देखो, फिंगर ठीक उसका कटर बार का पास आता है कि नहीं देखो, उसका उसका भी एडजस्टमेंट है, उसका एडजस्टमेंट करो। उसका बाद आप देखो उसका बेल्ट, जो आ, बेल्ट होता है जो पहले आपका जो रील घुमाता है वो 107 नंबर बेल्ट है, 107 नंबर बेल्ट है, उसको याद रखो, उसको चेक करो, उसका सही से उसको एडजस्ट करो। उसका बाद है दूसरा जो kubota का जो बेल्ट है, बेल्ट का बारे में मैं बता रहा हूँ, जो इंजन का बेल्ट है, इंजन का बेल्ट जो सामने में लगा हुआ है वो 56 नंबर का बेल्ट है। और उसका पीछे की तरफ जो इंजन का पीछे की तरफ जा रहा है, घुमा रहा है, जो आपका पीछे की तरफ जो आपका थ्रेसर घुमा रहा है वो है 52 नंबर बेल्ट। आ, और है आ, इंजन बेल्ट जो है, फैन बेल्ट एक है, और एक उसका ऊपर जो आ, जो बेल्ट है उस जो आपका रिवर्स बेल्ट एक बोलते हैं, जो जाम हो जाने के पर रिवर्स मारते हैं तो वहाँ पे एक बेल्ट होता है, वो 46 नंबर बेल्ट है, उसको आप चेक करना है, क्योंकि स्टार्टिंग में वो हम लोग को पता नहीं चलता है, वो ज़्यादा अगर एक साल दो साल आपका गाड़ी हो गया तो उसको चेंज करना चाहिए, लेकिन वो बाद में अगर टाइम में आपको वो काम करने का टाइम में टूटेगा तो उसको चेंज करने के लिए बहुत टाइम लगता है, उसको देख लेना चाहिए। उसका बाद आपका जो साइड में जो बेल्ट आता है, जो जो थ्रेसर घुमाता है जो राइट साइड में, उसका जो बेल्ट है बा, बाहर का तरफ जो बेल्ट है वो 96 नंबर बेल्ट है, और उसको वो दो बेल्ट आता है। उसका बाद और जो साइड में जो और एक बड़ा बेल्ट आता है वो 104 का है, और 104 का पास पीछे में एक छोटा बेल्ट आता है वो 66 का बेल्ट आता है। और फिफ्टी फोर जो आपका रील घुमाता है, बैक साइड में रील जाके घूमता है उधर, वो है फिफ्टी फोर। वो ज़्यादा आपको बेल्ट को ला के रखना है। ये जो बेल्ट में बताया, ये बेल्ट से ज़्यादा कटता है आपका फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी टू और फिफ्टी फोर। ये बेल्ट ज़्यादा से ज़्यादा कटता है, इसको आप अवेलेबल रखिए। और कटर और उसका पिन जो रिपीट है, रिपीट उसको ज़्यादा ला के आपको रखना है। बाकी आपका थ्रेसर भी चेक करना है। जो बेल्ट जहाँ पे लगाया है वो बेल्ट में जो आपको उसको एडजस्टिंग करने के लिए जो रखा है, उसको एडजस्टिंग करने के लिए जो उसको चेक करो। हर जगह ग्रीस लगाओ थोड़ा, वो सही से मूविंग करता है कि नहीं देखो। और बेल्ट में जो बेल्ट जिस पुली में लगा हुआ है उसका बेरिंग भी चेक करो। वो बेरिंग में आ, कहीं जाम हुआ हुआ कि नहीं उसको चेक करो एक बार। वो चेक करने के बाद फिर आपको सभी बेरिंग को चेक करना है। सभी बेरिंग चेक करने के बाद और फिर अगर चेक करना है, अगर मैं जो बबल गियर है, बबल गियर दोनों चेक करना है वो सही है कि नहीं, अगर उसका अंदर मिट्टी फंसा हुआ है कि नहीं उसमें चेक करना है। और बबल गियर का जो उसमें जो आपका जो ऊपर धान उठाता है जो गियर उसका जो बड़ा सा शब्द होता है उसको आपको भी देखना पड़ेगा, वो आ, कितना घिसा है कितना नहीं, उसको आपको भी देखना पड़ेगा। और बाद में आपका जो थ्रेसर ड्रम है, थ्रेसर ड्रम को खोल के उसका सभी फिंगर, थ्रेसर ड्रम का अगर जो रोलर घूमता है उसका सभी फिंगर सही है कि नहीं देखना पड़ेगा। और थ्रेसर ड्रम का अंदर आपको देखना पड़ेगा साइड में कहीं जो आपका रबर लगा हुआ है, जो छोटा छोटा सीट लगा हुआ है, उस सीट को ज़रूर आप चेंज करिए, क्योंकि उस सीट आपको मायना रखता है आपका धान गिरने का। कहीं पे अगर आपका आप चेंज नहीं किए, देखें अच्छा है, आप सोचते हैं अच्छा होगा, इतना काम नहीं हो अच्छा होगा, लेकिन वो मिट्टी में इसमें लग के फिर चलने का टाइम में टूट सकता है। इसलिए उसको मैं बोलता हूँ उसको चेंज करो। जो फीडर ड्रम का पास जो है वो उसको ज़रूर चेंज करो। और अंदर में जो थ्रेसर थ्रेसर जो जाली है, जाली का पास जो छोटा छोटा आपका जो पट्टी है उसको चेंज करो। जो उसको क्या बोलते हैं, उसको लेदर, जो लेदर बेल्ट का होता है उसमें उसको चेंज करो। चेंज करने में क्या होता है ना, आपका वो जाली से धान बाहर निकलता नहीं है, सेफ रहता है। और अच्छा सा आपको क्लीन करके और जाली, हर जाली चेंज करो। जाली का ऊपर में जो जो लगा है एड जो जाली जितना जाली है वो जाली को सही से देखो, वर्क करते हैं नहीं, कहीं टूटा हुआ कि बड़ा हो गया, और उसको थोड़ा देखो, देखने का चेक करके आप आ, उसको रेडी करको ऑयल दे के रेडी करके रखो। और देखो हर बेरिंग में और ऑयल ऑयल सील हर जगह चेक करना है, ठीक सही है कि नहीं। हर मोमेंट जो आपका चलता है मोमेंट में जो आपका गियर ऑयल सही है कि नहीं, ऑयल तो पहले चेक करना है। और बाद में जितना सा आपका जो मूविंग पार्ट्स है उसको देखना है, चेक करना है, ऑयल देना है। वो दे के उसका बाद फिर भी जो आपका अनलोडिंग जो पाइप है वो सही से मूविंग कर रहा है कि नहीं, उसका जो ओपिनियन है वो है वो सही है कि नहीं, उसको भी थोड़ा चेक करना है। चेक करके आपको रेडी करके रखना है सीज़न के लिए, नहीं तो आप सीज़न आएगा, आने का बाद आप एक एक प्रॉब्लम आते रहेगा, आप सॉल्व करते रहेंगे तो आपका टाइम निकल जाएगा और दूसरा गाड़ी अच्छा परफॉर्म करके चला जाएगा। आप क्या करेंगे ना, उसी में उसी में लगते लगते आपका टाइम चला जाएगा। लेकिन इसको आ, काम आने से पंद्रह दस दिन पंद्रह दिन पहले उसको अगर रेडी करके रखेंगे तो सही होगा। जो हमारा मैं दिया हूँ आपको उसमें लिखा हूँ जो कौन सा कौन सा ऑयल kubota में डालते हैं वो तो सभी पता है, सभी को पता है कहाँ पे कितना कितना ऑयल डालते हैं। इंजन में इंजन ऑयल और जो गियर बॉक्स में गियर ऑयल उसको डालना है हर जगह पे, कौन सा कौन सा जगह पे डालना है, दो बार दो जगह में तीन जगह में डालना है, उसको आप डाल सकते हैं। और गेज ठीक से देखिए, एनी टाइम चेक करिए, एक दो दिन रेगुलर चेक करिए, जो गियर ऑयल है और इंजन ऑयल है वो सही का सही है कि नहीं, उसका गेज ठीक है कि नहीं, उसको चेक करना चाहिए। बाद में लाइट सिस्टम, लाइट सिस्टम जो है आपको हर फ्यूज चेक करना पड़ेगा। फ्यूज सभी फ्यूज खोल के एक बार देख के फ्यूज चेक करना पड़ेगा, चेक करके लगाना पड़ेगा। और बाकी फैन बेल्ट है, फैन बेल्ट तो ज़रूर चेक करना है। और कूलिंग, जो कूलिंग है, कोलन कोलन है, कोलन को आपको चेक करना पड़ेगा सही है कि नहीं, कोलन चेक करना पड़ेगा। बाकी ऑयल फिल्टर को क्लीन करना पड़ेगा, जो ऑयल फिल्टर है उसको क्लीन करना पड़ेगा। और हर ऑयल जो डीजल फिल्टर है उसको तो क्लीन करेंगे। बाकी जो है जो इंजन का फिल्टर है, मोबिल मोबिल जो क्लीन करने के लिए, और हाइड्रोलिक ऑयल क्लीन करने के लिए उसको जो फ़िल्टर है वो सभी फ़िल्टर एक बार आपको चेंज करना चाहिए, वो चेंज करना ज़रूरी है। और एयर फ़िल्टर, एयर फ़िल्टर अगर आपको अच्छा से नया डाला होगा अच्छा से क्लीन करो, नहीं तो नया एक एयर फ़िल्टर उसको लगाओ। एक ऐसे तो एयर फ़िल्टर बहुत महंगा है, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा अगर नया फ़िल्टर है उसको लगाओ, नहीं तो जो पुराना फ़िल्टर है उसको अच्छा से हाई प्रेशर हवा से उसको क्लीन करो। क्लीन करके पहले तो रखा होगा क्लीन करके जब गाड़ी रुका उस टाइम, तो फिर और एक बार उसको क्लीन करो, अच्छा सा धूप में रखो, धूप में रख के उसको क्लीन करो, क्लीन करके उसको फिर सेट करो। उसका बाद आपको जो बैठने का जगह में जो जितना आपका लीवर है वो लीवर को एक बार ग्रीस ये तो नहीं तो ऑयल थोड़ा लगा के उसको सही करो। और सभी स्प्रिंग ठीक है कि नहीं देखो, उसको हर मोमेंट जैसे आप मोमेंट लेना लेना चाहते हैं उसको देखो। और जितना हाइड्रोलिक पाइप है, हाइड्रोलिक पाइप को ठीक से टाइट करो, देखो कहीं पे फट फटेगा या कुछ चूहा काटा होगा, इसको थोड़ा ध्यान दो। और देखो कहीं पे सेंसर वगैरह में जाम हो गया, धूल लग गया होगा, जाम हो गया होगा, उसको क्लीन करके आप गाड़ी को रेडी कर सकते हैं। और मैं आपको बताता हूँ दोस्त, आप गाड़ी को जितना रखाव करेंगे वो गाड़ी आपका उतना ख्याल रखेगा। आप गाड़ी का ख्याल रखो, आप गाड़ी का गाड़ी आपका ख्याल रखेगा। कैसे? आपको सही वक्त पे आपको धोखा नहीं देगा। कहीं पे आपका सीज़न चल रहा है, कंटिन्यू सीज़न चल रहा है, किसी अभी तो बहुत सारा गाड़ी आ गया है, गाड़ी में आपको टक्कर देना पड़ता है क्योंकि आ, उसका घंटा ज़्यादा होता है, आपका घंटा कम हो जाता है, आपका ओनर आपको गुस्सा करता है। उसी जैसे आपको आ, क्या करना है ना, उस आपको साथ में ताल दे के चलना है, हर दिन आठ घंटा नौ घंटा वर्किंग करना है। अगर आपका आप सही से उसको रेडी नहीं करेंगे तो बाद में आपको दिक्कत आना पड़ेगा। आ, कैसे आप हमेशा आपका एक एक प्रॉब्लम आता रहेगा, आप सॉल्व करते रहेंगे, लेकिन दूसरा गाड़ी जो पहले से प्रिपेयर होके रहेगा वो अपना काम करते रहेगा, आप पीछे रह जाएंगे। तो इसीलिए पहले से आपको रेडी होना पड़ेगा। और बाकी जो है और टाइम टाइम पे ऑयल आपको डालना है और अवेलेबल रखना है, और हर दिन उसको क्लीन करना पड़ता है। जो मिट्टी लगेगा ये लगेगा उसको क्लीन करना पड़ता है। जितना आपका ट्रक फ्री रहेगा उतना अच्छा वर्क आप कर पाएंगे। और जो ज़्यादा ज़्यादा पार्ट्स लगने वाला है वो है आपका जो कटर है और बेल्ट है। बेल्ट जो बताया, जो दो तीन बेल्ट बताया, वो बेल्ट और कटर और बाकी जो है आपका बेरिंग, बेरिंग अभी आपका अगर थाउजेंड या थाउजेंड फाइव हंड्रेड का ऊपर हो गया तो ज़रूर बेरिंग कुछ कुछ कटने वाला है, लेकिन उससे पहले आपको बेरिंग ला के रखना पड़ेगा, बबल गियर एक सेट ला के रखना पड़ेगा। और बेल्ट में वो जो ट्रांसमिशन बेल्ट है उसको दो दो सेट आपको ला के रखना पड़ेगा, क्योंकि वो ज़रूर कटेगा। और बाकी जो है ऑयल और जो है एक आपको छूट गया, जो चेन चेन शो जो आपका फीडर चेन, उसको सही से एडजस्ट करो। और उसका चेन जो अंदर है एक चेन फीडर शाफ्ट कवर उसको ज़रूर लगाओ और उसको बार बार चेक करते रहो। उसमें अगर धान का जड़ गया तो आपको धान अंदर खींचने में प्रॉब्लम होगा, तो गाड़ी को प्रॉब्लम आ सकता है, बेरिंग जा सकता है, उसको चेक करो। और चेन को अच्छा से ऑयल दे के उसको रेडी करके रखो। और बाकी जो है आपको धीरे धीरे जो छोटा छोटा सा प्रॉब्लम आएगा, हमारा चैनल को सब्सक्राइब करो, उसमें मैं छोटा छोटा वीडियो दे के रखा हूँ। और आप भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं कौन सा कौन सा वीडियो आपको चाहिए, मैं आपको आ, बना के दे दूँगा जल्दी। आ, जो जो वीडियो आपको चाहिए कटिंग का बारे में और कोई पार्ट्स का बारे में, कोई पार्ट्स लगाने का बारे में, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपको ज़रूर आपको मदद करूँगा। ये आपको आ, इतना ही मैं आपको बताना चाहता हूँ। आप गाड़ी को अपना समझ के काम करिए, गाड़ी आपको अपना समझ के परफॉर्मेंस देगा। यह मेरा अपना मन का बात है। और आप मेरा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए।